Hello friends, कैसे हैं आप? मैं हूं diljeet, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। तो चलिए दोस्तों, video स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को फटाफट से Subscribe कर लें और बेल आइकन के बटन पर ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी videos की जो नई अपडेट्स हैं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके आपके पास। ये देखिए दोस्तों, आज हमारी video क्या है। आज हमारी video है Half ban collar के ऊपर, जिसके लिए हमने अपना जो आगे वाला नेक है फ्रंट पल्ले का वो पूरी तरह से कंप्लीट किया हुआ है, तैयार किया हुआ है, तरपाई भी की हुई है। ये देखिए दोस्तों, अब अपना क्या करना है, सेकंड पल्ले का हमें जो है शोल्डर ज्वाइंट करने हैं यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि सबसे पहले हम शोल्डर ही ज्वाइंट करते हैं जब हमने Ban collar लगाना होता है। बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों ये Half ban collar लगाने का जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। I think आपको ये video बहुत ही यूज़फुल आपके लिए होने वाली है और आपको बहुत ही अच्छी तरह से ये समझ आएगी। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको ये बताऊँगी। देखिए, सबसे पहले हमने अपने शोल्डर ज्वाइंट करने हैं, ठीक है फ्रेंड्स। शोल्डर ज्वाइंट करने के बाद हमारा जो प्रोसेस है ये यहाँ से स्टार्ट होगा। ये देखिए हमने क्या करना है अभी। अब हमने ये हमारा जो आगे वाला फ्रंट वाला नेक है उसको इस तरह से फोल्ड करना है, ठीक है, इस तरह हाफ में पकड़ के फोल्ड करना है यहाँ से। और यहाँ पे हम तीन इंच पे अपना जो Half ban collar है वो लगाते हैं, ठीक है। तीन इंच पे यहाँ पे हम दोनों तरफ अपने निशान लगा लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, तीन इंच पे हम यहाँ पे जो है निशान लगा लेते हैं। बहुत ही इजी तरीका है दोस्तों। I think आपको ये समझ बहुत जल्दी ही आ जाएगा और आप ज़रूर ट्राई करेंगे इस नेक को। ये देखिए, अब आपने क्या करना है, अपना पूरा मेज़रमेंट लेना है जितनी हमारी Half ban collar रेडी होगी। ये देखिए, ये मेरे पास ये साढ़े बारह इंच के निशान के हिसाब से आ रही है। साढ़े बारह इंच मैं बुकरम का पीस लूँगी। ये देखिए, इस तरह से मैं अपना हाफ कॉलर है जो वो कटिंग करूँगी। यहाँ पे हमने साढ़े बारह इंच रखना है और मैं साढ़े बारह इंच पे यहाँ पे निशान मार्किंग कर रही हूँ। और यहाँ से मैं तकरीबन डेढ़ इंच की जो है पट्टी रेडी करूँगी अपनी। Half ban collar जो है डेढ़ इंच के मार्जिन के हिसाब से मैं यहाँ पे रेडी करूँगी। ये देखिए, इस तरह से आपको पहले इसको सीधा कट कर लेना है और इसको हाफ करना है इस तरह से। यहाँ पे थोड़ा सा राउंड शेप देनी है इसको यहाँ से। याद रखिए ये हमारा ओपन वाला हिस्सा है। इस तरह से इसको शेप देते हुए कटिंग कर देना है, बिल्कुल इस तरह से। अब एक फैब्रिक लेना है और इसको फैब्रिक पे अपने अपने फैब्रिक पे रखना है। अगर आपकी ये बुकरम पेस्टिंग वाली है तो आप इसको प्रेस के साथ चिपका लीजिए। अगर आपके पास ये पेस्टिंग वाली नहीं है तो इस तरह से नीचे बड़ा बखिया करके सिलाई लगा दें, ठीक है। एक देखिए इस तरह से बड़े बखिए के साथ यहाँ पे एक सिलाई दे देनी है।
मैचिंग का कपड़ा लेना है आपको, आप चाहे तो कपड़े के साथ का भी जो है बैन लगा सकते हो, लेकिन यहाँ पे थोड़ा ये हाईलाइट्स आता है अगर हम मैचिंग कपड़े का कॉलर लगाते हैं। देखिए इस तरह से नीचे एक फैब्रिक रखना है और उसको अपने हिसाब से काट लेना है। जितने नीचे वाली कपड़ा है आपका उसी हिसाब से सेकंड वाले हिस्से को भी काट लेना है इस तरह से। देखिए नीचे से इस तरह से सिलाई लगानी है आपने। याद रखिए थोड़ी सी बिल्कुल हल्की सी आपकी जो है बुकरम के ऊपर चढ़नी चाहिए सिलाई। मैं आपको दिखाऊंगी कि कितनी हमें ये बुकरम के ऊपर लेनी है। इस तरह से यहाँ से इसको पक्का कर लीजिएगा सिलाई को मोड़ के, इस तरह से इसको बाहर निकाल दीजिएगा बस। ये देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल इतनी, ये देखिए इस तरह से हमारी सिलाई जो है हमने लगा ली है अपनी। अब मैं क्या करूँगी, इस पर सिर्फ दो या तीन पॉइंट का ऊपर फैब्रिक छोड़ के मैं इसको कटिंग कर लूँगी और यहाँ पे कट लगाऊंगी ताकि हमें फ़ोल्ड करने में कोई भी दिक्कत ना आए बैन को। ये देखिए इस तरह से नीचे से भी मैं कट कर लूँगी, सिर्फ आधा इंच के मार्जिन के हिसाब से मैं नीचे कपड़ा रखूँगी अपना। ये देखिए इस तरह से अब मैं इसको पलट लूँगी। ये देखिए बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये हमारी आएगी। अब ये जो आपकी सिलाई है जो हमने बड़े बखिए के साथ मारी हुई है, सॉरी लगाई हुई है, हम पंजाबी बंदे हैं तो हमारी पंजाबी कभी-कभी निकल जाती है बाहर। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे आपको फिनिशिंग की सिलाई लगानी है। ठीक है फ्रेंड्स, बिल्कुल पूरी बैंड पे इसको रिमूव कर लीजिएगा आप जो हमने सिलाई लगाई है। अगर आपके पास इंटरलॉक की मशीन नहीं है, इंटरलॉक करने में आपको दिक्कत आती है, तो इस तरह से इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर लीजिए, एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ लीजिए उसके लिए। लेकिन मैं यहाँ पे इंटरलॉक कर रही हूँ अपना। ये देखिए मैंने इंटरलॉक कर ली है। अब मैं इसको हाफ करूँगी और इसके हाफ में थोड़ा निशान लगाऊंगी। देखिए इस तरह से, क्योंकि हमें पता चल जाएगा कि ये हमारा हाफ है। अब हमें बैक नेक लेना है, यहाँ पे कट लगाना है, दोनों शोल्डर को पकड़ के पीछे वाले हिस्से में हमने कट लगाना है। ये देखिए मैंने इस पे सिलाई इसीलिए लगाई थी ताकि हमारी क्रीज़ यहाँ पे अपने आप बैठ जाए। ये देखिए इस तरह से। अब अपने बैन को लेना है इस तरह से, ध्यान रखिए जैसे मैं इसको पकड़ के लगा रही हूँ, इसका ये हमारे फैब्रिक का सीधा हिस्सा है। ये देखिए इस तरह से कोई भी गलती नहीं करनी है आपने, बिल्कुल ध्यान से देख के इसको इस तरह से लगाना है। ये देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल इस तरह से यहाँ पे सिलाई लगानी है। यहाँ पे शोल्डर को अच्छी तरह से पीछे करते हुए इस तरह से यहाँ पे सिलाई लगा देनी है।
ये देखिए, इसको अच्छी तरह से निकाल लीजिएगा। अपने शोल्डर को आगे वाले, आगे वाली तरफ ही आपका नहीं आना चाहिए, पीछे ही रहनी चाहिए जो ये जो हमारी शोल्डर की सिलाई होती है। बस यहाँ पे आपको इस तरह से टर्न कर देना है थोड़ा सा, फिर इसको निकाल लेना है। अब हम दूसरी तरफ अपनी सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, ये हमारी सिलाई इस तरह से आई है। अब दूसरी तरफ हम अपनी ये देखिए इस तरह से सिलाई लगाएंगे। बिल्कुल इसको अच्छी तरह से पकड़ के रखना है। धीरे धीरे आपने ये सिलाई लगानी है, ठीक है फ्रेंड्स। कोई भी इसमें जल्दबाजी नहीं करनी है, वरना ये आपका ख़राब हो सकता है अगर आप धीरे नहीं करोगे तो। ये देखिए इस तरह से लास्ट तक सिलाई लगाते हुए आपने क्या करना है, इसको यहाँ पे थोड़ा सा पक्का करना है, इसको थोड़ा सा यहाँ पे एक पैर का टर्न करना है। ये जो हमारा पीछे फालतू हिस्सा रह जाएगा वहाँ पर भी हमें यहाँ पे स्टिच करना है। एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए यहाँ पे एक और सिलाई लगानी है फिनिशिंग की, ताकि आपका जो Ban collar है वो पूरी तरह से बैठ जाए। ये देखिए इस तरह से। और I think आपको ये वीडियो पसंद आएगी दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। ये देखिए मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ कि हमारी कितनी फिनिशिंग आई है इसको लगाने में। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए इस तरह से इसके कंधों को अच्छी तरह से शोल्डर को पकड़ना है और इसको यहाँ पे बेंड करना है थोड़ा सा। ये देखिए हमारा Ban collar है जो बन के बिल्कुल रेडी है। अगर आपको ये तरीका इजी लगा हो, अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। हमें सपोर्ट कीजिए ताकि हम आपके लिए और भी अच्छी अच्छी videos जो हैं अपलोड कर सकें अपने चैनल पे। Thanks for watching दोस्तों, वीडियो को देखने के लिए बहुत ही धन्यवाद। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।